जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, NEXT AIM पर आपका स्वागत है। देखिए airport authority of India double A I के अंतर्गत पे टोटल अगर बात करें तो पाँच सौ छियानवे पोस्टों के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट कर दिया गया है। जैसे कि लिखा गया है recruitment of executive through GATE 2020, GATE 2021 और गेट 2022 बेस के अंतर्गत पे क्या है एलिजिबल इसके अंतर्गत पे। Airports Authority of India के अंतर्गत पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो भी है पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइज बेस के अंतर्गत पे यहाँ पर क्या रिक्रूटमेंट है। ज़्यादा नोटिफिकेशन मैं पढ़ूंगा नहीं क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। सबसे पहले बात करें तो आप कैसे जाकर देख सकते हैं, तो अगर आपको अप्लाई करनी है तो सबसे पहले triple W dot double A I dot A E R O पर जाकर आप क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आप गूगल पर जाकर सर्च कीजिएगा triple W dot A A I dot A E R O, ठीक है। अब टोटल कितनी पोस्ट है, पाँच सौ छियानवे पोस्ट है। अब किस बेस के लिए है तो इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग बेस के अंतर्गत पे यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट है। जूनियर एग्जीक्यूटिव सबसे पहले बात करें तो इंजीनियरिंग सिविल के लिए टोटल बासठ पोस्ट है। जूनियर एग्जीक्यूटिव बेस के अंतर्गत पे इंजीनियरिंग जो इलेक्ट्रिकल बेस के अंतर्गत पे 84 पोस्ट है। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 440 पोस्ट है और इसके अंतर्गत पर आर्किटेक्चर के लिए कितनी पोस्ट है, 10 पोस्ट है इसके अंतर्गत पे हो गई। देखिए जूनियर, अ, इसके अंतर्गत पे एग्जीक्यूटिव के लिए जो रिक्रूटमेंट अपडेट है तो इसके अंतर्गत पर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 32 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 6 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 11, एससी के लिए 9 पोस्ट है, एसटी के लिए 4 और टोटल 62 पोस्ट होगी। और पीडब्ल्यूबीडी बेस के अंतर्गत में इंक्लूसिव जैसे कि इसके अंतर्गत पे लिखा है बी के लिए 3 पोस्ट और सी के लिए और डी एंड ई के लिए 3 पोस्ट है इसके अंतर्गत पे। इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल बेस के अंतर्गत पे अनरिजर्व के लिए 47 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 8 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 19 पोस्ट और एससी के लिए 6 और एसटी के लिए 4, टोटल 84 पोस्ट है। पीडब्ल्यूबीडी बेस के अंतर्गत में बी लेवल के लिए 3 और सी के लिए 2 पोस्ट और बी डी और ई के लिए 4 पोस्ट है, ठीक है। जूनियर एग्जीक्यूटिव जो है इलेक्ट्रॉनिक्स बेस के अंतर्गत पे अनरिजर्व के लिए one hundred eighty seven post है, ईडब्ल्यूएस के लिए 44 पोस्ट है और ओबीसी के लिए 111 पोस्ट है, एससी के लिए सिक्सटी सेवन सड़सठ पोस्ट है और एसटी के लिए 31 पोस्ट है और टोटल 440 पोस्ट है इसके अंतर्गत हो गया इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। आर्किटेक्चर के लिए अनरिजर्व के लिए 6 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 1, ओबीसी के लिए 2 पोस्ट और एससी के लिए 1 पोस्ट हो गया, टोटल 10 पोस्ट हो गई। अगर बात करें तो टोटल कितनी पोस्ट होगी, 596 पोस्ट है। किसके लिए मांगा गया, जूनियर एग्जीक्यूटिव बेस में इंजीनियरिंग सिविल, इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स और उसके बाद में आर्किटेक्चर के लिए, ठीक है। और जो एबीसीडी है इसके अंतर्गत आप पढ़ सकते हैं क्या क्या चीज़ें करके, नहीं तो वीडियो क्या हो जाएगा थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। अगर बात करें उसके बाद में क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अब निकल के आता है, education qualification. Junior executive base के अंतर्गत में इंजीनियरिंग सिविल के लिए बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग से होना चाहिए, टेक्नोलॉजी इन सिविल के बेस में सिविल इंजीनियरिंग आपके पास में होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर लिखा गया है क्रॉसपॉन्डिंग गेट पेपर कोड जो भी है सी बेस के अंतर्गत पे, जो भी है आगे बात कहा गया है क्रॉसपॉन्डिंग गेट ईयर्स 2020, 21 और 22 बेस के इसके अंतर्गत पे गेट होना चाहिए, क्रॉसपॉन्डिंग गेट ईयर्स जो भी दिया गया है, ठीक है।
थोड़ा सा अपडेट है क्योंकि तीन पोस्टों के लिए सेम बेस है, एक के लिए गेट का 2022 बेस दिया अभी बताते हैं आगे। जूनियर एग्जीक्यूटिव है इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल बेस में, बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग हो गया, टेक्नोलॉजी इन इलेक्ट्रिकल बेस के अंतर्गत पे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए है, इसका अगर क्रॉसपॉन्डिंग गेट पेपर कोड की बात करें तो डबल ई है और क्रॉसपॉन्डिंग गेट से जो आपका ईयर होना चाहिए कौन सा होना चाहिए गेट का ईयर 2020, 2021 और 2022। जूनियर एग्जीक्यूटिव हो गया इलेक्ट्रॉनिक्स बेस के अंतर्गत पे, जैसे कि यहाँ पर कहा गया bachelor degree in engineering technology in electronics हो गया, telecommunication electrical with specialization in electronics base के अंतर्गत पे। तो क्रॉसपॉन्डिंग जो गेट पेपर है इसके अंतर्गत होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड जो कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए क्रॉसपॉन्डिंग गेट पेपर कोड है ईसी और उसके बाद में क्रॉसपॉन्डिंग गेट ईयर से हो गया 2020, 21 और 22। उसके बाद की बात करें तो फोर्थ नंबर का है जूनियर एग्जीक्यूटिव हो गया आर्किटेक्चर बेस के लिए और इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन है bachelor degree in architecture and registered with council of architecture के लिए, ठीक है। आर्किटेक्चर एंड प्लानिंग बेस में इसके अंतर्गत पे जो क्रॉसपॉन्डिंग गेट पेपर है और उसके बाद में क्रॉसपॉन्डिंग गेट पेपर कोड है ए आर है और क्रॉसपॉन्डिंग गेट ईयर्स आपका कौन सा होना चाहिए 2022 इसके अंतर्गत आपका होना चाहिए, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो आप कब से कब इसको अप्लाई कर सकते हैं, लास्ट इसका है। सबसे पहले बात करें तो जैसे कि लिखा गया है opening date for receipt of online application, तो 22/12/2022 मतलब 22 दिसंबर 2022 से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर चुके हैं। Closing date for submission of online application, तो क्लोजिंग डेट है इसका 21 जनवरी 2023। और उसके बाद में नीचे लिखा गया जैसे अवेलेबल ऑन शेड्यूल फॉर इसके अंतर्गत पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो will be announce on double A I website के अंतर्गत हो जाएगा। ट्रिपल डब्ल्यू डॉट क्या कर सकते हैं, इस पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं triple W dot A I dot A E R O के बेस के अंतर्गत पर, ठीक है। अगर बात करें तो इसके अंतर्गत पे एज लिमिट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैक्सिमम एज लिमिट मांगी गई है, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है maximum age limit twenty seven years as on इक्कीस एक दो हज़ार तेईस के बेस में आपका मैक्सिमम साल कितनी होनी चाहिए, सत्ताईस साल होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और मिनिमम का कोई प्रोविजन इसके अंतर्गत पर नहीं दिया गया। Maximum age limit in relaxable relaxable base के अंतर्गत पर जो भी है रिलैक्सेबल बेस दिया जाता है, मतलब जिसको छूट दी जाती है by three years for OBC and five years for SC के लिए, थ्री ईयर ओबीसी के लिए और फाइव ईयर्स क्या है एससी और एसटी के लिए इसके अंतर्गत पे दिया जाएगा। पीडब्ल्यूडी बेस के अंतर्गत टेन ईयर्स का दिया जाएगा और, और अपडेट आप देख सकते हैं इसके अंतर्गत में, ठीक है। मेन मेन चीज़ तो मैंने बता दिया है यहाँ पे, क्योंकि रिलैक्सेबल जो बेस है इसी के अंतर्गत और नोट तो इतना पढ़ के क्या जाएगा, लेंथी हो जाएगा। आ, अगर इसी के अंतर्गत और पे स्केल तो अभी कोई और इंपॉर्टेंट है नहीं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ निकल कर आएगा तो उसको हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। वैसे तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन आपके फॉर्म भरने के लिए होता है, किस चीज़ के लिए रिक्रूटमेंट है, कितनी रिक्रूटमेंट है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है एटसेट्रा। शॉर्टली रूप से जो Airports Authority of India के अंतर्गत पे टोटल अगर बात करें तो पाँच पोस्टों के लिए, जिसको हिंदी में बात करें तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण कहा जाता है, उसके लिए जो रिक्रूटमेंट इसके अंतर्गत पर अपडेट किया गया है, तो क्या चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए निकल के आता था, तो सॉलिड रूप से हमारे द्वारा आप लोग के लिए प्रोवाइड करने की कोशिश की गई है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। यदि इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिएगा। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।